नमस्कार मैं हूँ सोनिया और आप देख रहे हैं कारिक्रम आध्यात में ज्यान चर्चा तो आईए शुरुआत करते हैं कारिक्रम की और जानते हैं विचार जगत गुरु तत्व दर्शी संत रामपाल जी महराज बनाम परम पूज्य संत महामंड लेश्वर स्वामी ज्याननंजी के विचार एक प्रश्ण आपसे जरूर करना चाहेंगे महराज जी गीता जी के अठारवे अध्याई के बासटवे श्लोक में गीता बोलने वाला भगवान अर्जुन को पूर्ण मोक्ष प्राप्ती के लिए अपने से किस अन्य भगवान की शरण में जाने को कह रहा है वह परमेश्वर कौन है श्रमल भगवद गीता को लेकर एक बड़ा रहस से पूर्ण प्रशन है और यह श्लोक अपने आप में बहुत महत्तुपूर्ण है गीता का तमेव शर्णम गच्छ सरव भावे इन भार्द तत्प्रसादाद प्राम शांति मिस्थानम प्राप्ससी शाश्वतम जिस अठारवेध है के 62 इश्लोक की चर्चा अपने की उचर्चा इसी इश्लोक को लेकर तम उस परमात्मा की शर्ण में तुझा वहां से तुझे परम शांति और मोक्ष मिलेगा उसके क्रपा से वस्तुता कोई और परमात्मा नहीं है हमने पूरों में भी एक प्रशन की उत्तर में कहा कि कृष्णस्तु भगवान से कृष्ण अपने आप में पूर्ण परमात्मा है पूर्ण ब्रह्म है तो ये थे स्वामी ज्याननंजी के विचार और आएए अब जानते हैं जगत गुरु तत्वदर्शी संत रामपाल जी महराज के विचार डंडवतम गोबिंद गुरु बंदू अविजन सोए पहले बहे परणाम तिन नमोज आगे वोए एक स्रीकरशन भगत से किसी ने परसन किया कि स्रीमद भगत गीता जी अद्धैन नमबर अठारा के शलोक नमबर बैसेट में गीता ग्यान दाता अपने से अन्ने किस परमेस्वर की सरन में जाने को कह रहा है वो क्या उत्र देता है कि स्री करसन अपने ही विशे में कह रहा है अपने ही सरन माने को कह रहा है वो ताविजिन का कोई ग्यान है अब स्री मद्भगत गीता अध्यान नमर दो के सलोक नमर साथ में अर्दुन कह रहा है कि मैं आपकी सरन हूँ और आपका सेस हो, आप मुझे यतार्त ग्यान बताईए, अब मेरी बुधी काम नहीं कर रही है तो श्रीकरसन की सरन में अर्दुन तो पहले था अब ये कहे कि मेरी सरण में आजा अपनी सरण के लिए कह रहा है नहीं कि तीन परमात्मा सरपुरस अक्सरपुरस परमाक्सरपुरस पुन्यात्मा गीता जी अध्याय नमर आठ के सलोक नमर एक में अर्दुन ने पूछा कि प्रभू आपने जो गीता जी अज्याय नमबर साथ के स्लोक नमबर उनतीस में कहा कि जिन्होंने तत्वा दर्शी संत मिल गया उन्होंने सारे ज्यात्म ग्यान को समझा और सभी कर्मों से प्रिचित हुआ और वो तत्वर्म से प्रिचित हुआ फिर वो जरा और मरन से मुक्ती के लिए ही छुटकारे के लिए ही वो साधना यतन करता है प्रियतन करता है वो इस संसार की किसी वस्तो की डिमाट नहीं करता है वो तत्वर्म को जान लेता है तो यहां गीता जी दे नमबर आठ के स्लोक नमबर एक में अर्दुन ने पूछा किम तत्वर्म वो तत्वर्म क्या है जिसके जानकर फिर कुछ किसी वस्तू की डिमाड नहीं करता जरा और मन से मोक्स प्राप्ति ही चाता है तो वो किम तत्वर्म अब गीता ग्यान दाता और परम अक्सरप्रम है वो परम अक्सरप्रम है वो किता ग्यान दाता से अलग है अब एक सरपॉर्ष एक अक्सरपॉर्ष एक परम अक्सरपॉर्ष ये तीन पर्भू how 3ier शरपुरुष त ये क्यां अब यहां किता 10 convin below 15 के सस्लोक नमब एक से-लेकर जारदा तक कि आप बताया है कि उस तत्व दर्सी संत की पैचान बताई है, जिसके विशे में गीता जी देह नुमर चायर के स्लोक नुमर चौटीस में वर्नन है, यह सपष्ट किया है कि ऊपर को जड़ वाला, नीचे को तीनों गुंड रुपी साखा वाला, यह उल्टा लटका हुआ संसा रु पत्ते क्या है, सह वेद वित वो वेद के तात पर ये को जानने वाला है और तात वो तत्व दर्सी संत है, परमेशवर स्वेम आते हैं सत्व गान को बताने के लिए, आज से लगवग छासो वर्स पहरे वो परमेशवर पूरुन ब्रह्म, परमक्सर ब्रह्म, कवीर देव, जुलाहा कबीर रूप में परगठ हुए थे, सैसरी राय थे, कमल के फूल पर सिसु रूप धार्न किया था, सन तेरा सो अठाणुए में, और आकर के एक निरो नीमा नामक जुलाहे नी संतान दमपती उनको वहां से ले गए थे, और धीरे धीरे लिला में बड़े होते रह पांथ वर्स की आयू से ही इस ग्यान का परतार सुप पराहन कर दिया था, तो परमेश्वर ने कहा था, अक्सर पुरुस एक पेड़ा नरजनवा की डार और तिन्नों देवा साखा है ये पात रूप संसा, श्री मद भगवत गीता, अज्धाय नमबर पंदरा के सलोक नमब पी वर्क्स को आप देखिएगा चीतर, आसानी से समझ माई लफ है, ये संसा रुपी उल्टा लटका हुआ वर्क्स समझो, परमेश्वर ने सुम बता है कि अक्सर पुरुस एक पेड़ है, और सर पुरुस इसके डार समझो, ये काल समझो, काल बरहम समझो, इसको कुछ भी कहो, ये इसके इसी के प्रयावाची नाम है, सर बरहम, अर्थात सर पुरुष, काल बरहम, इसको बरहम शर पुरुष भी कहते हैं, सर पुरुष, ये तो डार समझो, इस संसा रुपी वर्क्स की, और तिन्नों देवा, रजगुन बरमाजी, सत्गुन विश्णुजी, इस आश्या को समझने के लिए, अब ये गुप्त कोन है, ये जड़ कोन है, ये परमकसर बरहम है, परमकसर पुरुष को हो, परमकसर बरहम को हो, या पूर्ण बरहम या परमेश्वर को हो, परमकसर बरहम को, ये गीता जी धारमर 15 के सलोक नमर 16 और 17 में ये concept बिल्कुल कलिय तीन भगवान है एक तो परमक्सर प्रुश को हो परमक्सर ब्रहम को हो ये तो जड है पूरे संसा रूपी वरक्स की यहीं से सबको उत्प Means को परत новых चाहर मिलता है रिए सक अधर्मशन यहीं करता पर फैर तना जो जमीन से बाहरे दीखता है उसको अक्सर पर बिन्य हूंि और और उसके फिर एक डार है वो सरपुरुश है ये ब्रह्म है जो गीता बोल रहा है और तीनो देवा रजगुन ब्रमा सद्गुन विशनु तमगुन शिवजी ये साखा है और हम पात रूप सलसा अब रजगुन ब्रमा है सद्गुन विशनु तमगुन शिवजी ये भी आपके लेखेगा मारकंडे पुरांड सचीतर मोटा टाइब केवल हिंदी गीता प्रेस गुरुपर से परकासित है और इसके ये परकासित मुद्रक गीता प्रेस गुरुपर इसके 123 परिश्ट पर आप देखेगा बगवन यह सारे यही बता रहे हैं इस तरह श्वेंभू प्रमात्मा की तीन अवस्थाएं होती हैं रजोगुण परदान बर्मा, तमोगुण परदान रूदर और सतोगुण परदान विश्वपालक विश्णुजी हैं यही तीन देवता हैं और यही तीन गुण हैं सप्रश्ट हो गया यही तीन देवता हैं और यही तीन गुण हैं रज़ गुण को हो, सत्व गुण को हो, यह तीन देवता को हो, यह तीन गुण को हो और देखिएगा है श्री मद्देवी भागव तीन दिस ठीकासित भाग एक यह कहां से परकासीत है श्री अथ देवी भागवतम सभास टीकम सैमात्यम खेमरा स्रीकर्षन दास परकाशन बंबई चार इसके हम तीसरे भाग पराते हैं तीसरे सकंद में यह देखिएगा अथ श्रीमत देवी भागवते भासा टीका युकते यह देखिएगा अध्याए पांच तीसरे सकंद इसका आठमा सलोक हे मात है संकर भगवान बोलें सिव जी हे मात है यदि हमारे उपर सदा आप दया युकत हो तो हम को तमोगुण में किस परकार पर धान किया है बिर्मा रजोगुण और हरी सतोगुण युकत क्यों किये फिर देखिएगा अब हम संस्कर्ज पढ़ेंगे यदि द्या दर्मना नस्दा पी के कथम एहम वहीत चाहे संकर भगवान करे हैं किस परकार मैं बना दिया तमोगुण है तमोगुण है कमल से उत्पन होने वाले बिर्मा को आपने रजोगुण संभव को रजोगुण उत्पन कर दिया सुवी तक कि मूद सतोगुण हरी और किस परकार आपने विश्ण जी को सतोगुण उड़ा दिया रजगुण बर्मा सत्गुण विश्णू तमगुण शीव जी और मारकन ने परान में आपने कलियर सुन लिया यही तीन देवता है आप स्वें पड़ा और यही तीन गुण है रजगुण बर्मा सत्गुण विश्णू तमगुण शीव जी अब सिरी मद्भगुद गीता जी अध्याय नमबर 15 के स्लोक नमबर 1 से लेकर 4 को समझना अतियासान हो जागा है यह देख़ीगा शीरी मद्ध देवी भागुद जैद्याल गुण का इसके अन्वादक है गीता प्रश गोरुपुर से परकासित है अध्याय नमबर 15 पंध्याय और मंत्र नमबर 1 स्लोक नमबर 1 में आदी पुरुष परमेश्वर मूल वाले उर्धव मूलम अध्य साखम अस्वतम प्राहु अव्यम चंदासी यस्य प्रणानी ये तमवेद सेवेद वित उपर को जड़वाला अध्य साखम नीचे को साखावाला ये संसा रुपी ये अविनासी पीपल का व्रक्स है और चंदासी यस्य प्रणानी इसके पत्ते जैसे उपर को जड़ साखा और पत्ते आदी जो चंद हैं भाग हैं विभाग हैं ये तमवेद जो इसको जानता है सेवेद वित वो तत्तवदर्सी संथ है ये देखें आदी पुरुष परमेश्वर मूल वाले अध्य साखम इन्हों यह गल्द किया है बर मारूब साखा मुख्य साखा वाले ये गल्द किया है ये अध्य माने नीचे होना चाहिए देखो यहां इन्होंने इसी के पंदर मेश्वर मेश्वर मूल वाले अध्य माने नीचे को साखा वाला ये संसाबरी पीपल के वरक्ष का विनासी कहते हैं वेद जिसके पत्ते कहे गए है उस संसार रूप वरक्ष को जो पुरुस जो साथ जो विक्ति मूल सही तत्व मूल सही तत्वा से जानता है जड़तें लेकर पत्तों तक बता जीगा से वेद विद वह है वेद के तात पर ये को जानने वाला है वो तत्व दर्शी संत है अब यहां दूसरे हम कहा है उस संसार वरक्स की तीनों गुन रूप रजगुन बर्मा, सद्गुन विश्नो तमगुन शिवजी रूपी तीनों साखाएं है विशे परवाला साखा विशे विकारों वाली ये तीनों साखाएं हैं नीचे और उपर फैली हुई है शर्वतर नहीं ये गल्द लिखा है और धोवान उपर फैली मुनस लोग में कर्मो अनुसार बांदने वाली विए तीनों आपने करमानुसार सब को यहां बांधे रहते हैं, आपने करमानुसार उनको यह सब देते रहते हैं, नीचे और उपर व्यापत हैं, नीचे और उपर सभी लोकों में नहीं, उपर सुर्ग लोक में, नीचे पाताल में और पर तीन लोकों में यह व्यापत है, अब तीसरे हम क नहीं पाया जाता, यहां विचार कालवाने के तेरे मेरे इस गीता जी के डिसकसन में मैं नहीं बता पाऊंगा यहां नहीं मैं नहीं बता सकता है संसारुपी वरक्स के सभी विभागों को नहीं बता सकता इसलिए गीता जी देह नुबर चार के स्लोक नुबर चौटीस में कहा कि उत्तव दर्सी संत बताएगा ने इसका आधी है और ने इसका आन्त है और ने इसकी अच्छी परकारस्तिती है इसलिए इस सो विरुड मूलं अती दर्ड मूल वाले ये गलत लिखा है यानि मूल यानि पूर्ण परमातमा और उसका लोग तो अविनासी लोग है वो कभी नष्ट नहीं होता इसलिए अती दर्ड मूल वाले इस संसार रुपी पीपल के वर्क्स को असंग संस्त्रेन इन्होंन विरा गृप सस्तर द्वारा काट कर नहीं तत्व ग्यान रुपी सस्तर द्वारा काट कर याई सको समंझ कर जब तत्व जब तर शी संत्र मिल जा Cup उसको समंझ कर अब चौथा शलो का पंदर में जाएगा उसके पस्चाथ उस परमपदरू परमेश्वर को भली बाती खोजना चाहिए जिसमें गए हुए पुरुष फिर लोटकर संसार में नहीं आते और जिस परमेश्वर से पुरातन संसार वरस की परवर्ती विस्तार को प्राफ्ट हुई है और उसी आधी पुरुष नाराण के मैं सरन हूँ इस परकार दढ़ निस्चे करके उस परमेश्वर का मनन और निदी धासन करना चाहिए अपने अत्माओं ये सफ़ष्ट हो गया कि गीता ग्यान दाता को भी पूरुण ग्यान नहीं है इसने सफ़ष्ट करके छोड़ दिया कि उपर को जड़वाला नीचे को तीनों गुन रुपी साख़वाला और गीता जे देहर नमर 4 के सलोक नमर 34 ने बताया कि उस तत्व ग्यान को तत्व दर्सी संत बताएगा गीता ग्यान दाता उस ग्यान को नहीं जानता तो उसके लिए परमात्मा खुझ आये थे आज से 600 वर्स पहले परमेश्वर ने स्वम बताया था अक्सर पुर से एक पेड़ है नरंदनवा की डार और तिन्नो देवा साखा है ये पात रूप संसार अब इसमें ये भी सफ़ष्ट किया है गीता ग्यान दाता कहता है कि तत्व दर्सी संत मिलने के पस्चाथ इस उल्जी हुई गुथी को समझ कर उसके पस्चाथ परमेश्वर के उस परमपद की खोज करने चाहिए जहां जाने के बाद फिर लोटकर कभी संसार मानी आते है उनका जनम मर्तू कभी नहीं होता वो है वास्तव परमगती जो गीता ग्यान दाता से कोई और परमेश्वर है और वो संथ बताएगा तो पुन्यातमो यहां गीता ग्यान दाता इसलिए गीता जे देह नमर साथ के सलोक नमर अठारा में अपनी गती को अनुतमाम अती गटिया कहता है कती वर्थ है क्योंकि जनम मर्तू कहता मेरी भी रहेगी और सादक की भी रहेगी ब्रहम लोक में पहुंच जाएगा मेरे ओव नाम के जाबते है और ब्रहम लोक में गए हुए विप्रानी फिर वापस जनम मर्तू आते है इसलिए गीता ग्यान दाता ब्रहम श्री करसन में बोल रहा है यह खुद करा कि मेरी जो सादना है वो अती अनूतम है वेर्थ है वो गटिया है इसलिए गीता जिद है नमर पंदरा के शलोक नमर एक से चार में कहा है कि उसके पस्ता तुस प्रमपद परमेश्वर की खोज करनी चाहिए जहां जाने के बाद फिर लोटकर सादक कभी वापस नहीं आते है उनकी जनमर तो नहीं होती है पूरण मुक्स प्राप्त होता है और कहता है पूरण रूप से सक्षी सर्दा से उसी की सादना करो गीता गयान दाता कहता है अब गीता जी अध्धाय नमर पंदरा के शलोक नमर शोला और सत्रा में तीननु पुरुष यानि परभुषों की जानकारी है सरपुरुष अक्सरपुरुष और परम अक्सरपुरुष गीता जी देह नमर आठ के सलोक नमर एक का उत्र सलोक नमर तीन में गीता गयान दातान का है अर्दुन ने पूछा क्यों किम्तत बरम गीता ग्यान दाता कहता है कि वो प्रम अक्सर ब्रम है अब सरपुरुष तो यह खुद है अक्सर पुरुष यह समझो तना और तने का आगे एक मोटी डार निकलती है वो सरपुरुष आगे तीननों देवा साखा, रजगुन ब्रमा, सत्गुन विश्वन, तमगुन शिवज और मूल भगवान जो है वो प्रम अक्सर ब्रम है जिस से सब का धार्न पोशन होता है गीता जिद्धाय नंबर 15 के स्लोक नंबर 16 और 17 में तीन पुरसों की तीन प्रभुवों की जानकारी है यह देखिएगा अध्धाय नंबर 15 और स्लोक नंबर 16 देखिए श्रीमत भगु होतानी कटुषता है अक्सर उचते है इस लोक में परच्वी वाले लोक बोले जाते हैं जो साथ संग बरमंड इसके अक्सर पुरसके और 21 बरमंड सर पुरसके इससे पहले थोड़ा चीतर दिखाते है आपको अब देखिएगा यह एक बरमंड का लगू चीतर है इसमें क्य विर्षता है देखिएगा यह नीचे के साथ पाताल आदी यह साथ लोक है और यह पर्थवी लोक है यह बरच्वी जी का लोक यह बरमंड जी का लोक यह विश्वन जी का अपनी राज़दानिया है यह स्वरक लोक और नरक लोक यह धर्मराय का लोक है यह एक मान सरूर है यहां पर और यह है वो ब्रह्म लोग यह इतना ब्रह्म लोग है अब जैसे तो ब्रह्म आविश्व मेश्व की पूजा करते हैं इस कोमन स्वरग में जाते हैं इस स्वरग लोग में आ जाते हैं और यह तो बहुत सिगर ही इनका पतन हो जाता है जो ब्रह्म की साधना सरपुर कि करते हैं वो यहाँ इस परमलोग में पहुंच जाते हैं इसने यहा तेन नकली स्थान बना रखे हैं माहिंदर कादव Gleich सत्लोग नकली अलगलोग नकली अगमोग और नकली अनमी लोग ये सारा मॉ sneaking ब्रह मग वह देखि trainings और यह स्वम इसने तीन गुप सथान बना रहा है एक सथान पर यह स्वम बर्माजी का रूप धान करके रहता है और दुर्गा इसकी पत्नी है उसको यह शावत्री रूप में रखता है यह रजोगुण पर धान अक्षेतर है ये एक सतोगुन परधान अक्सेतर है जिसमे यस्वम विश्वन रूप धान करके रहता है और दुर्गा को लक्समी रूप धान कराके यहां रहता है जब तक ये इसमे रहते हैं उनके दोनों के स्रिष्टी करम से जो पूतर रुप्पन होता उसका नाम विश्वन रख देते हैं वो अटोमेटिकली सतोगुन हो जाता है और जब ये बर्मा के रूप में रहता है रजगुन परधान अक्सेतर में तो इन दोनों के स्योग से जो पूतर रुपन होता है उसको इसी सुरुप का रुपन हो जाता है उसको वो अटोमेटिकली रजगुन युक्त हो जाता ह और यही काल यह सरपुरस मतीसरी तमोगुन परधान अक्षेतर में रहता है दुर्गा को पारवती रूप में रखता है इन दोनों के संयोग से जो पुत्र उत्पन होता है वो एटोमेटिकली सभाविक तमोगुन हो जाता है और उसका नाम यह सीव रख देते हैं सतोगुन से उत्पन पुत्र को विशो नाम रख देते हैं और एक अक्षेतर में जो उत्पन होता है उसको बर्मा नाम रख देते हैं वो रख दोगुन युक्त हो जाता है तो यह एक बर्मांड है ऐसा एक बर्मांड है ऐसे ऐसे 21 बर्मांड का स्वामी ये काल है सरपुरुश ये देखिए ये काल के 21 बर्मांड ये सरपुरुश भी कहते हैं इसको अब जो आपने एक बर्मांड ये देखा था पूरा ये समझो अब ये एक गैंद सी होगी गैंद तो इस ने पांत बर्महंडों का एक ग्रूप बना रखे ऐसे ऐसे चार महा बर्महंड बना रखे इसमें बीस बर्महंडों को रोका हुआ है और ये 21 महा इसने अलग से अपनी एक राजधानी बना रखे इस परकार ये 21 बर्महंड का स्वामी है और बिर्मा विश्णु महिस जी तो केवल इन तीन लोकों में इस पाताल लोक पर इस परत्वी लोक पर और इस स्वर्ग लोक पर एक एक विभाग के स्वामी है रजगुण विभाग के बिर्मा जी सत्गुण विभाग के विश्णु जी और तमगुण विभाग के शिव जी ये किवल एक बर्माणड में इन तीन लोकों पर एक एक भी भाग के अधिपती हैं बस और ऐसे ऐसे 21 बर्माणड है इस काल के अब बर्मा विश्णों में इसकी सतीथी से आप परीचित हो जाओगे और ये है अब ये असंग बर्माणड का मालिक ये पूरी सतीथी आप इससे समझेंगे तीनों भगवानों की ये देखिएगा सरप्रुष अक्सरप्रुष और पर्म अक्सरप्रुष ये 21 बर्माणड हैं जो अभी आपने देखिए थे अब ये इस अथी थीम आगे है ये तो सरपुरुस यानि काल बर्म के हैं 21 बर्माड और ये साथ संख बर्माड है साथ संख बर्माड ये अक्सर पुरुस के या पर बर्म को होते हैं अक्सर पुरुस को ये वाले ये अलक्सिय दिखाई देती है और ये पूरे असंग बर्मांड का कुल मालिक इन पे भी इन पे भी उन सब पे जो मालिक है वो परमक्सर बर्म कवीर देव है ये परमक्सर बर्म है ये सब का स्वामी ये परमक्सर बर्म है ये पूरा पूरा देखें अब ये तीन वगवान समझाओंगे सरप्रुस अक्सर प और ये प्रमुक सर्पूरुस की यानी पूर्ण प्रवाण अपने अत्माओं ये है ये जातिम ग्यान और ये है गीता जी का ग्यान अभी तक ये दंद कथा सुना रही है हमारे को इनको कैख है का नहीं पता गीता जी के ग्यान का अब इसमें सफ़ष्ट करिया है कि पंदर में अज्याय के सोला और सत्रामत तीन प्रभू सफ़ष्ट लिखे एक सरपुरस ये 21 ब्रमांड का स्वामी है ये काल है जो गीता बोल रहा है सिरी किर्शनमा प्रविस करके और अकसर पुरस ये प्रवर्म है जो साथ संग ब्रमांड का स्वामी है और तीसरा जो प्रम अकसर प्रवर्म है उत्म पुर्शत वन्य प्रमा अत्मायति उधारते ये देखिएगा सिरी मत भगुत गीता अध्याय नमबर पंदरा का अप्सलोक नम्बर ये सोला है, पंदल में दैका सोला है, दिवव, इमव, पुरुषव, लोके, सरे चे, अक्सरे एव चे, सरे, सर्वानी, भूतानी, कटुष्ट, अक्सरे उचे ते, इनी इस परिछवी वाले लोक में दो परमात्मा सूपरसिद हैं, एक सरपुरुस और एक अक्सरपुरुस तह तो तनह है, सरपुर्स ये संसारुपी वरस की एक मोट टार है, दिवव, इमव, पुरुस ओ लोके, सरे हचे एक्सरे, इन दोनों, सरव पुरुस के जो लोक हैं, ये दो बगवान हैं, और इनके और इनके उ बुत तरग पराणी हैं, उनके, सत्वल शर प्रश उन्हें संपन्पुनियों के सरीर तो नास्वान है, सप्राणी नास्वान है, जीव आत्मा, आत्मा सबकी अमर है, यह देखिए, अब देखिएगा, देखिएगा देह नुमर 15 का हम सोल मासलो के नही के अनुवाद को सुनाते हैं, इस संसार में नास्वान और अविना आवि सत्रम्य में कहा है उत्तम पूर्शय तुवण्य Jew इत्य उद्धारत यह लोक श्रुण यह जोद प्रिण आविं सेvभर्तीम अवे्श्वट उत्म पुरुष यानि सरेष्ट परमात्मा वास्त्य भगवान तो इन दोनों से इस सर्पुरुष और अकसर पुरुष से भी कोई अन्य और है पंदर में का सतर्मा स्वश्ठ कर रहा है और उसको भगवान कहते हैं वो परमात्मा कहलाता है ये लोग तरह मावेसे वरती जो तीनों लोग को परवेस करके सबका धार्ण पोश्ण करता है वो अवे इस वरे है वो अविनासी परमात्मा है अब पुझातमों ये सपस्ट हो गया कि गीता ग्यान दाता से अन्य और सुप्रीम पाउर है वो परमक्सर ब्रहम जो है वो तीनों लोग को में परवेस करके सबका धार्ण पोश्ण करता है वो मूल यानि जड़ उल्टा लटके वे संसार रुपी वर्क्स की जो उपर जड़ है वो मूल रुपी परमात्मा है और वही पूझा के योग है उसी की पूझा करनी चाहिए अब फिर जेखिएगा एक वे चीतर को आसानी से समझ माएगा ये पूरा संसार रुपी वर्क्स देखो उपर को उर्दो मूलम अधै साखम उपर को जड़ मूल परमात्मा रुपी जड़ वाला और नीचे को तीन नुगर्ण रुपी साखम वाला गीता ग्यान दातान क्यों इतना ही बता है उपर को तो जड़ है वो समझ हो पूरा परमात्मा है और नीचे तीन नुगर्ण रुपी साखम है इस बाकी के बारे में बता है कि इस पूरे रूप से जानकारी मैंनी जानता तत्व दर्शी संत बताएंगे और गीता जी देहरमर 15 के सलोक नमर एक में कहा कि इस सारे भी भागों को इस पूरे संसार रूपी वर्क्स के सभी भाग बता देगा सेवेद वित वो तत्व दर्शी संत है परमेश्वर कबीर जी स्वेम आकर के सथ सो वर्स पहले हमें बता कर गए थे कबीर अकसर परुष एक पेड़ है निरंदन इस सर परुष को काल निरंदन भी कहते हैं यो काल निरंदन वाकी दार और तिन्नो देवा साखा है पातरों सलसा इस परमेश्वर ने सथ सो वर्स पहले ये ग्यान हमें दे रखा था जिस आधार से पुवितर गीता जी भी संज में आ रही है और पुवितर गीता जी ने भी इसको सेकंड कर दिया परमानित कर दिया कि तीन पर्मात्मा सरप्रुस ये अक्सरप्रुस ये पर्म अक्सरप्रुस ये पर्म अक्सरप्रुस ये पर्म अक्सरप्रुस अब उन्हात्मा परसंग चल रहा है कि गीता ग्यान दाता ये ब्रम है ये ब्रमा विश्णो महेश से अन्य है गीता ग्यान श्री करशन नहीं दे लेता है और जनता भर्म में पढ़ जाते हैं सादक के विश्णु सतोगन विश्णु भगवान ही पूर्ण परमात्मा है लेकिन ये होता है काल अब देखिए विश्णु पराण में एक और परमान देते हैं श्री विश्णु पराण गीता प्रैस गोर्व कुर्शे परकासित इसके पर्थमनस अच्द्रहय बाईस और स्परावन यह प्रिश्टन नम्र देखिए दो श्री विष्णू परान और अठावन आश्लोक सपरश्ट कर रहा है पर्थमनस अच्द्रहय बाईस और सलोक अठावन हे बर्मन बर्मा विशनु और सीवे बर्म की परधान शक्तिया है उसे लियोन देवगर है यानि बर्मा विशनु शीव से बर्मा अलग है ये काल है बर्मा विशनु महिस का पिता है जैसे गीता जिद्ध है नमबर आठ के सलोक नमबर तेरा में गीता गियन दाता ये ब्रहम श्री करसन में पर्वेच करके बोल रहा है कि ओम इती एक अकसरम ब्रहम विवहारन मामनू समरन ये परियाति तजंदेहम सज़ःति परमाम गतिम मुझ ब्रहम का एक ओम अकसर है नथे इंगल्स यह एक ओम अकसर है और इसका उचारन करके सिमन करता हुआ ये परियाती तजन देहं से याती परमाम गतिम मेरे से यानि ब्रहम से ओम नाम के जाब से मिलने वाली गति जो ब्रहम लोग है वो इस से प्राप्त होगी आपको बताजा अज़्धाए नुबर आट के गीता जी के मंतर सोडा में सबस्ट किया है कि ब्रहम लोग परियन बिग मुइ सभी जनम वरती میں आते हैं पुन्रा वरती में यानि इसलिए गीताए जिद्धाए नुबर आट के सलोक नुबर इफारा में अज्धाय नमर 18 के सलोक 62 में गीता ग्यान दाता किसी अन्य प्रमात्मा की साधना करने को जोर दे रहा है और कह रहा है कि उसकी साधना करने से यही तरह प्रमगती होगी पूर्न मोक्स होगा फिर जनम मर्चुक कभी नहीं होगी अब गीता ग्यान दाता आठ में जाय के पर्थम सलोक में अरजुन ने जो परसन किया कि आप जी ने साथ में जाय के गीता जी के 29 मंतर में सलोक में कहा है कि उस्तत्वर्म को जान कर सारे दात्म को जान कर और कूरे कर्म से परिचित होकर परानी केवल जरा और मरन से बुढ़ापे और मर्तू से छोटने का परियतन करता है तो आठ में जाएके पर्थमंतर में अर्दुन ने पूछा किम तद्वर्म उसका उतर गया तीसरे सलोक में गीता ग्यान दाता है कि वो परम अक्सर ब्रम है वो जड़ रुपी भगवान है उसी की पूजा करने से कभी दनमर तू नहीं होगा अब गीता जिद्वर्म आठ के सलोक नमर पांच और साथ में गीता ग्यान दाता कहता है अपनी साधना के मेरी साधना कर मेरी भक्ती कर मुझे ही प्राप्त होगा तो युद्वी कर और मेरी सर्ण में रहना है तो मेरा ओम नाम है और मेरी भक्ती कर फिर गीता जिद्वर्म आठ के सलोक नमर आठ नो दस में उस परम अक्सर ब्रम की साधना के विसे हम बताया है कि उसकी साधना करनी है वो परम अक्सर ब्रम है दिव पुरुष है उसकी साधना करने वाला प्राणी उस परमेश्वर के पास दिला जाता है और उसका क्या मंत्र है गीता जिद्धा है नंबर 17 के सलोक नंबर 23 में का है ओम तत सत इती निर्देस है बर्मने तिर्विद समर्त है बर्मने माने सचीदानंद धन बर्म का तिर्विद माने तीन परकार से सिमन करने का इस ओम तत सत इस तीन मंत्र के जापका निर्देस है निर्देस माने नथिंग एल्स और कोई मंतर नहीं है अब यहाँ ओम तो बिरम का सरपुरुष का मंतर ही तो अंडर्स्टूट है इसने कलियर कर रख है और तत यह अक्सर पुरुष का और सत है यह परमक्सर पुरुष का परमक्सर बिरम का तत यह गुप्त है सांकेतिक है और सत भी सांकेतिक है ओम डिक ओपन सारवजनी कै इसलिए गीता ग्यान दाथा ने आपसिं छोड रखा है चोथे जायके चोथे जायके उस उस ग्यान को जो चोथे जायके थीच में सलोग में ब्रमने मुखे तो चारित ग्यान है वो तत्व Сейчасप परमातमान जो कोड़ वर्ड है, ओम को छोड़ कर तत और सत, ये कोड़ वर्ड है, ये गुप्त संकेतिक सबत हैं, ये दास बताएगा, इस दास के तरिक्त 21 बर्मांड में, आज किसी के पास ये राज नहीं है, परमाइश्वर कबीर देव ने, पुर्ण परमेश्वर ने, उसका तीन मंतर के जाप का नर्देश है, उसको पाने का, उसकी प्राप्ती का मंतर है ये, यानि इस साधना से वो मिलेगा, ओम बर्हम का जाप है, और तत ये संकेति के ये अक्सर पुरुस्यानि अक्सर बर्हम का, और सती भी संकेति के परम अक्सर बर्हम का, उस परम अक् परकार से इसका सिमन होता है गीता अध्धाय नुबर 15 के सलोक नुबर 1 से 4 में कहा कि उस तत्वदर्शी संत मिल जा उसके पस्टाथ परमेश्वर के उस परमपद की खोज करनी चाहिए जहां जाने के बाद फिर सादक लोट के फिर कभी संसार मनियाता और जिस परमेश्वर न सोड़ ब्रमपद की रचना की है और मैं भी उसी की सरन हूँ उसी की पूजा करनी चाहिए अब गीता गयान दाता चोथे दाय के 5 में सलोक में और 9 में में दूसरे दाय के 2 में सलोक में कहता कि मेरे भी जनमर चुहते हैं और तेरे भी होते हैं इसलिए गीता जी अध्याय नंबर है अठारा के स्लोक नंबर बैसेट में का कर दूं तू सर्वावाव से उस परमिस्वर की सरनमजा उसकी करपा से ही तू परम शानती और सास्वतन सथानम सनातन परम धाम को उस रित धाम क पराप्त होगा जहाँ जाने के बाद फिर लॉट के समसार में कभी नहीं आते हैं वो पूर्ण मोक्स पराप्त हो जाता है अब गीता जह नंबर आठ के स्लोक नंबर 13 में गीता ग्यान दाता कहता ओम इती एकक्सरम बिरहम विभारन मा मनुसमर्ण ये परियाती तजंदेहम सायाती परमाम गतिम मुझ बिरम का एक ओम मंतर है नथिंग एलस और जो इसका समन करता हुआ श्री छोड़ कर जाता है तो ओम से मिलने वाली जो रहा था उस परम गतिम को पराप्त होता है फिर आठ में जाएके पांच और साथ में तो अपनी पूजा के लिए बताए कि मेर पराप्त होगा गिता जी अध्याय नमर आठ के सलोक नमर आठ नो दस में उस परम अक्सर बिरम के विशे में जाने का अमर पद पराप्त करने का मंतर ओम तत सत इस तीन मंतर के जाप का निर देश है नथिंगर्स और ओम सीधाई बिरम का है इसको सरपुरुष भी कहते हैं और तत ये अक्सर पुरुष का है और सत ये परम अक्सर पुरुष का है परम अक्सर बिरम का है तो ओम तो सीधा ही है तत और सत ये सांकेतिक हैं उसके लिए गीता ज्याय नमर चायर के सलोक नमर चौटीस में कहा कि अर्दुन तो उस तत्व ग्यान को तो तत्वदर्शी संतों के पास जाकर समझ इसे सिदे कि गीता ग्यान दाता भी इनकम्प्लीड ग्यान रखता है उस परमक्सरपर्म के पाने की वीधी उसके पास नहीं है उसके लिए उपसन छोड़ जाके तो तत्वदर्शी संतों की खोज कर और वो ग्यान से वेदवित अब गीता जी अज्धाय नमर 18 के सलोक नमर 62 में कहा कि तू सर्वे भाव से उस परमिस्वर की सडमजा उस्तत परम की सडमजा परमकसर परम की सडमजा जिसकी करपा से तू परंशानती को और सनातन परमधाम को पराप्त होगा जो कभी नासमा नहीं आता जहां जाने के बाद फिर लौट करने आते वहां जाने के लिए आपने क्या करना होगा गीता जी अज्धाय नमर 18 के सलोक नमर 66 में कहा के कहा इस गीता ग्यान दाता ब्रमने के सर्वे धर्मान परितज माम एकम सर्णम वरज अहम तवा सर्वे पापे भा मोक्षामी मासुचे अब गीता ग्यान दाता कहता है तो अगर उस परमात्मा की सलोक जाना है ना तो मेरे सतर के जितने बी धर्मी को जाए हैं सर्वे धर्मान परितज माम मेरे सतर के ओम नम के जाब की कमाई है मुझे छोड़ दे हम पहले क्या करते थे ओम नाम के जञाब की कमाई बिर्मलोक में जाक generational कराते थे फिर यहीं तो दनाम मरतियों में रहते थे क्योंकि ओम बिर्म का जाब है और बिर्म की जाब से दनाम मरतियों कभी निस्ट नहीं होती यो भी नासवान है इसकी भी मरत्यू होती है और सादकी भी मरत्यू होती है तो अब हम इसकी ब्रहम लोक में इसका पर्तिफल नहीं लेंगे ओम नाम का अब यह कहता है तुने वहां जाना उस परम अक्सर परम के पास सनातन परम धाम में जाना ते मेरे सतर रोम नाम की कमाई मुझे छोड़ कर एकम सरनम वर्ज जिसके बराबर दूसरा ना हो एद्वितिय प्रमात्मा उसकी सरनम जा तब मैं तुझे सब पापों से मुक्त करता हूँ क्योंकि हम पापों क्या दार पर आगा देख उते सूर बन रहे हैं जब हम इसका कोई लेना देन मारा इनका रहेगा नहीं तो यह हमारे प्रमांगे क्या अब यहां सभी अनुआद करता हूँने बठा बठा रहे हैं सभी ने कहा कि वर्ज माने आजा आना जबकि वर्ज माने जाना होता है पहले इस सब्द कोस से कलिर करते हैं अब देखेगा संस्कर्त इंदी कोस वामन सिवराम आपते दोवारा इसका संग्रह किया गया है और यह हैं मोती लाल बनास्वी दास पबलिसर्ज प्राइवेट लिम्टिड दिल्ली से परकासित है इसके नो सो त्रेणमा प्रिष्टर है वरज माने जाना चलना प्रगती करना बिदा होना यह सारा है निर्वासित होना वरज माने जाना आना नहीं होता गो माने जाना है तो उसका अर्थ आना हो ही नहीं सकता एक सिद्धी सी बात है इंगलेस वरड है गो उसका अर्थ आता जाना उसका अर्थ कम नहीं हो सकता अगर कोई कम करता है तो उसने कोई ग्यान नहीं वर्द माने जाना है तो उसका आना जिसने किया है उनको कती ग्यान नहीं उन्हें अनर्थ कर दिया अब देखिएगा शिरी मद भगवत गीता के अन्वाद करताओं की कलावाजी यह देखिए जैद्याल गोंद का गीता प्रेश गोरुपूर से प्रकासित है यह अठार मा अध्य है शिरीमत भगवत गीता अठार मा अध्य है और यह छेशेट मा से लोग है इसमें वरद सबस्ट है सर्वे धर्मान परितज माम एकम सर्णम वरज एहम तवा सर्वे पापे भ्या मुक्षामी मासुच क्या अर्थ किया इनोंने संपूरन धर्मों को अर्था संपूरन कर्टव कर्मों को मुझ मैं जाकर तू केवल एक मुझ सर्वे सक्तिमान सर्वाधार परमेश्वर की सर्णम आजा वरज माने आजा यह अपना देख लिया गीता प्रैस गोरवपुर से परकासित में अब परमातमा कभीर परमेश्वर कहा करते है पाक खंडी की पूजा जगम संतन कहें लबाडे कभीर परमेश्वर को तो कहते है यह तब पड़ था किसे पड़ आया को नहीं पंडिता दौर है ओभी कुम्या यह पंडिता न कायट रहा है की टाट यू कर दिया घंडी नास कर रहा है यह रद कर दिया और पन वेश्वर शून छटा सौ साल पहले यह बता रहा कि सारी कानी कती यथार्त लोग दे रहा है मालिक ने कबीर वाणी में सचीदा नंद घन बर्म की वाणी में यथारस ग्यानते रखा है निरंजन दन तेरा दरबार निरंजन दन तेरा दरबार जहां पर तनिक ना न्याय विचार कहे कबीर सुनो भैसा दो यह सब उलटा व्योहारे सचों को तो यह जुठा बताओं इन जुठों का एतबार निरंजन दन तेरा दरबार निरंजन दन तेरा दरबार जहां पर तनिक ना न्याय विचार पुनात्माओं आप देख रहे हो अब कबीर परमेश्वर कहते हैं कबीर यह माया अठ पटी सब कट आण अडी और किस-किस न समझाओं या कुवा बांग पड़ी इस एक कुए का पाणी पीरे सारा बांग वाली अरुसी तरह चल रहे हैं वर्जमाने नो का आजा वर्जमाने जाना होता है गोमीन जाना है उसका कम अर्थ कैसे कर दिया आज तक आखनी कुली प्लग पच्पन सो बरस होगे इस गीता जी के को लिखे हुए आज तक ये कैखनी समन सके इस गीता जी में क्या लिखा है इसमें तीन प्रमात्मास पष्ट हैं और जो प्रमक्सरवर्म है उसी की पूजा से पूर्ण मोक्स होगा वो तीन मंतर का जाप है ओम तत सत शिधा नहीं है ओम तो डारेक्ट है तत और सत संकेती कहीं ये दास बतावगा इस दास के तरिक किसी के पास ये मंतर नहीं है और मोक्स होई ही नहीं सकता इस मंतर के बताए बेना और दास ही अधिकारी है इस पर कोई अधिकारी वरत मानमा है भी नहीं